हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल pharma lectures में। आज का वीडियो बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव और इंटरेस्टिंग होने वाला है बिकॉज आज के इस वीडियो के अंदर मैंने डिस्कस किया है मार्केट में जितने भी अवेलेबल medicine है, आखिर इनको देख के हम कैसे पहचाने कि कौन सी जो medicine है या इंजेक्शन जो है वो किस काम आता है, यानी कौन कौन सी बीमारी को वो ठीक करता है। और जब आप इन दवाइयों को खाते हो या फिर इंजेक्शन को इंजेक्ट करते हैं तब ये बॉडी के अंदर कैसे उस बीमारी को ठीक करते हैं, वो पूरा मैकेनिज्म भी मैंने बहुत ही ईजी वे में समझा रखा है वीडियो के अंदर। तो मेरा नाम हुसैन है, स्वागत है आपका हमारे चैनल pharma lectures में। एक बार इस वीडियो को जरूर पूरा देखें। सबसे पहले हम बात करने वाले हैं जिस भी salt name के एंड में केन आता हो। देखो दवाई में दो नेम लिखे होते हैं, कोई भी दवाई आप उठाओगे तो एक होता है ब्रांड नेम जिससे दवाई मिलती है, जैसे जाइलोकेन हो गया यहाँ पे, यहाँ पे जायोवीर 400 हो गया, यहाँ पे डाजोलम 0.5 हो गया। इस सबसे दवाई केमिस्ट से मिलती है, ये सिर्फ नाम है, ब्रांड नेम। इसके अंदर जो आप देख रहे हो ना हल्के लेटर्स में लिखा हुआ है लिग्नोकेन, ये होते हैं salt name. असाइक्लोवीर, एल्प्राजोलम, ये salt name होते हैं, यही हमारे बॉडी के अंदर जाके काम करते हैं। तो आपको समझ आ गया, तो हमें सिर्फ salt name देखना है, उसी से पता चलेगा कि ये दवाई क्या काम करती है। तो लास्ट में आपको केन देखने को मिल जाए तो समझ जाना ये कि सभी के सभी लोकल एनेस्थेटिक्स हैं। तो जैसे कि इसके अंदर क्या है, लिग्नोकेन है, ऐसे ही आप दूसरे ब्रांड देखोगे तो उनके अंदर जो है जाइलोकेन सॉल्ट होगा, बेंजोकेन सॉल्ट होगा, सभी के सभी लोकल एनेस्थेटिक है। यहाँ पे लोकल वर्ड यूज़ किया गया ताकि एक पर्टिकुलर रीजन पे जो है वो काम करते हैं और वहाँ पे सेंसेशन को लॉस करते हैं, यानी सुनप्पन महसूस करवाते हैं जब इन इंजेक्शन का इंजेक्ट किया जाता है। तो, तो कैसे काम करते हैं ये जितने भी जाइलोकेन, बेंजोकेन, केन वाले ग्रुप के जितने भी ड्रग्स होते हैं, ये सभी के सभी जहाँ पे भी इंजेक्ट किया जाता है वहाँ का जो नर्व सेल मेम्ब्रेन है, जैसे कि किसी भी तित के आसपास इंजेक्ट किया गया तो वहाँ का जो नर्व सेल मेम्ब्रेन है वहाँ पे वोल्टेज गेटेड सोडियम चैनल को इनहिबिट किया जाता है, जिसकी वजह से अब इन्फ्लक्स नहीं होगा सोडियम आयन का, और जिसकी वजह से ब्लॉकेज होगा नर्व इम्पल्स का, और हमें जो रिजल्ट क्या मिलेगा, लॉस ऑफ सेंसेशन, जो कि टारगेटेड एरिया पे। और ये हो गया यहाँ पे। नेक्स्ट बात करें यहाँ पे वीर, यानी जिस भी salt name के एंड में वीर आ रहा हो, जैसे इसके अंदर जायोवीर 400 के अंदर एसाइक्लोवीर है, लेकिन दूसरे ब्रांड नेम देखोगे ना तो उनके अंदर आपको और भी दिखेगा, रिटोनावीर हो गया, इंडिनावीर हो गया, ये सभी के सभी जो होते हैं एंटीवायरल ड्रग होते हैं। अब ये क्या कैसे काम करते हैं, तो जैसे कि मैं फॉर एग्जांपल इसका ही ले लेता हूँ असाइक्लोवीर। जब आपने इस, जब ये बॉडी के अंदर हमारे जाता है तो ये सबसे पहले कन्वर्ट होता है असाइक्लोवीर से असाइक्लोवीर मोनोफॉस्फेट में, उसके बाद अगेन जो है ये कन्वर्ट होता है जो कि होता है असाइक्लोवीर ट्राइफॉस्फेट में। उसके बाद जो है ये जो वायरस का जो डीएनए है उसके साथ इंटरफेयर करता है और प्रिवेंट करता है उसके डीएनए के सिंथेसिस को। जो ये आप देख रहे हो ना, जब इनका डीएनए का सिंथेसिस जो है वो इनहिबिट हो जाएगा तो अब ये रेप्लिकेट नहीं कर पाएंगे, यानी एक से दो, दो से चार, ये वायरस नहीं हो पाएंगे, मल्टीप्लाई नहीं हो पाएगा। तो इस तरीके से जो ये काम करता है रिड्यूस करने में वायरल लोड और उसके स्प्रेड को।
तो इस तरीके से एंटीवायरल ड्रग्स काम करती है। नेक्स्ट अब हम बात कर लेते हैं एल्प्राजोलम, मतलब लास्ट वर्ड जो है जोलम आप देख रहे हो, तो जिस भी salt name के एंड में जोलम आ जाए वो सभी के सभी बेंजोडाइजेपिन क्लास की ड्रग्स होती हैं। अब ये जो आप देख रहे हो यहाँ पे डाजोलम के अंदर अल्प्राजोलम, इसी तरीके से ट्रिजोलम, इमिडाजोलम, तो लास्ट में जोलम आ रहा है, बेंजोडाइजेपिन ड्रग है, कैसे काम करती है? तो ये जो है ये एंजाइटी और पैनिक में काम करती है, यानी घबराहट, चिंता, ये सब होता है। तो कैसे काम कर रही है वो मैं आपको समझाता हूँ। जितने भी एल्प्राजोलम, ट्राइजोलम, इमिडाजोलम जो होते हैं ये हमारे बॉडी के अंदर जाते हैं और ख़ास तौर पे जो गाबा ए रिसेप्टर है, टाइप ए रिसेप्टर, वहाँ पे बाइंड करके इन्हेंस कर देते हैं इफेक्ट को, गाबा को। उसके साथ साथ ये इंक्रीज करते हैं क्लोरीन के क्लोरीन आयन के इन्फ्लक्स को, जिसकी वजह से हाई हाइपर पोलराइजेशन होता है न्यूरल मेम्ब्रेन का, जिसकी वजह से कम हो जाता है न्यूरल एक्साइटेबिलिटी। अब न्यूरॉन्स का जो एक्साइटेबिलिटी है वो डिक्रीज होने की वजह से जो है हमें मसल रिलैक्सेंट, सिडेटिव, एंटी ऑक्सीलेटिव, उसके साथ एंटी कंसल्टेंट, उसके साथ एंजाइटी जो है वो रिड्यूस होता है, पैनिक जो है वो रिड्यूस होता है। तो ख़ास तौर पर जो है ये न्यूरो न्यूरॉन जो होते हैं इसके एक्साइटेबिलिटी को डिक्रीज़ करने के बाद ही ये रिजल्ट मिलता है। तो इस तरीके से ये काम करता है। नेक्स्ट अब हम बात कर लेते हैं जो कि है साइक्लिन। तो जैसे कि यहाँ पे आप देख रहे हो डॉक्सीसाइक्लिन, तो इसी तरीके से और भी आते हैं टेट्रासाइक्लिन, मीनोसाइक्लिन, ऑक्सीटेट्रासाइक्लिन। तो ये काम करते हैं कैसे हैं? तो जब भी इन टैबलेट्स को हम लेते हैं तो हमारे स्टमक में जाके एब्जॉर्ब होता है, खासतौर पर ब्लड में आता है। उसके बाद वो टारगेटेड बैक्टीरिया के राइबोसोम्स के पास जाता है। जो बैक्टीरिया यहाँ पे आप देख रहे हो ये सब बैक्टीरिया ही तो है। ये बैक्टीरिया के पास जाने के बाद जो उनका प्रोटीन सिंथेसिस होता है, राइबोसोम से ही तो होगा प्रोटीन सिंथेसिस, तो वहीं पे इनहिबिट करते हैं उन प्रोटीन सिंथेसिस को। कहाँ एक्ट करके? तो राइबोसोम्स पे काम करके। जो दो यूनिट्स होती है आपस में अटैच होता है तभी तो प्रोटीन सिंथेसिस होता है। तो इस तरीके से ये इनहिबिट करते हैं, जिससे बैक्टीरिया का अब ग्रोथ नहीं होगा और जो बैक्टीरिया है वो भी किल हो जाएंगे। तो R T I, U T I, respiratory tract infection, urinary tract infection में ये काम करते हैं। तो I hope आपको ये भी क्लियर हो गया होगा। अब नेक्स्ट बात करें नीरामाइन। जैसे एविल आपने सुना ही होगा, रिएक्शन के लिए बहुत ज़्यादा इसका यूज़ करते हैं डॉक्टर्स, जिसके अंदर फेनिरामीन है। ऐसे ही क्लोरफेनिरामीन भी आता है। तो ये सभी के सभी एंटी हिस्टामिन ड्रग होते हैं। एंटी हिस्टामिन्स जितने भी ड्रग्स होते हैं वो सभी के सभी एलर्जी, किसी भी प्रकार का एलर्जी हम बोले उन सभी में ये काम करते हैं। तो जैसा फेनिरामीन जो है, सबसे पहले ये टैबलेट आपने लिया और ये आपके स्टमक में जाके एब्जॉर्ब होता है। उसके बाद ब्लड के थ्रू देखता है कि एलर्जी आखिर हुआ कहाँ पे है। जैसे कि आपके आँख से पानी आ रहा है, नाक से पानी आ रहा है, या फिर स्किन पे जो है आपके हाथों पे जो है वो रेडनेस हुआ पड़ा है, तो उस वाले रीजन पे जाता है। वहाँ पे क्या होते हैं, एच वन रिसेप्टर होते हैं जहाँ पे हिस्टामिन बाइंड कर रहे होते हैं। तो ये उसको रोक देता है कि अब हिस्टामिन बाइंड नहीं होगा। अब बाइंड नहीं होगा तो जो आपको एलर्जिक रिएक्शन हो रहा है वो भी नहीं होगा।
एलर्जिक रिएक्शन होता है जब हिस्टामिन बाइंड होते हैं उस रीजन पे, जैसे कि आँख से पानी आ रहा है तो आँख के नियर बाई रीजन में जो है वो एच वन रिसेप्टर होता है। हैंड पे जो है वो पिंपल्स आ रखे हैं या फिर आपका नाक से पानी आ रहा है तो वहाँ पे भी एच वन रिसेप्टर है, हिस्टामिन बाइंड हो रहा है, इसी वजह से तो हिस्टामिन को रोक रहे हैं एक तरीके से। अब नेक्स्ट बात कर लेते हैं प्रिल। तो एनवास टेन के अंदर आपको एनाल प्रिल देखने को मिल जाएगा। ऐसे ही दूसरे ब्रांड्स में लिसिनोप्रिल, कैप्टोप्रिल भी देखने को मिल जाएंगे। ये सभी के सभी एंजियोटेंसिन कन्वर्टिंग एंजाइम यानी एस इनहिबिटर्स होते हैं। तो एस इनहिबिटर्स का काम कैसे होता है तो सम, समझ लो। सबसे पहले लिसिनोप्रिल, इन्हीं सब के बारे में मैं बात कर रहा हूँ। ये सभी के सभी सबसे पहले कन्वर्ट होते हैं एक्टिव फॉर्म में, जैसे कि इनालप्रिल जो है ये कन्वर्ट होता है इनालप्रिलेट में। अब उसके बाद ये डायरेक्टली काम करता है जो एस इनहिबिटर का, एस को इनहिबिट करके, और जैसे ही एसी एंजियोटेंसिन कन्वर्टिंग एंजाइम जो है इसको रोकता है तो क्या होता है, हमारा जो एजी टू फॉर्मेशन होता है वो भी अब कम हो जाता है, जिसको हम लोग एंजियोटेंसिन टू कहते हैं। अब उसके डिक्रीज होने की वजह से एल्डोस्टेरोन सिक्रीशन जो है वो भी कम हो जाता है और इसके साथ साथ हमें वैसोडाइलेशन देखने को मिलता है। तो जो ब्लड वेसल्स हैं जिसकी वजह से वेसल्स जो है वो डायलेट होंगी तो आराम से अब ब्लड ब्लड जो है वो फ्लो होगा। कॉन्स्ट्रिक्ट होने की वजह से ही जो होता है वो इशू आता है बीपी में, यानी हाइपरटेंशन। तो ये दवाई जो है high BP, heart attack, kidney problems, इन सब में काम करती है। नेक्स्ट बात करें डिपिन। एमलोवास के अंदर एम्लोडिपिन देखने को मिल जाएगा। ऐसे ही बहुत सारे ब्रांड है जिसमें निफेडिपिन, फिलोडिपिन भी देखने को मिल जाएगा। तो ये काम कैसे करते हैं, तो जैसे कि निफेडिपिन हो गया या कोई भी हो गया, फिलोडिपिन, एम्लोडिपिन, ये सभी सभी सबसे पहले स्टमक के थ्रू ब्लड में एब्जॉर्ब होते हैं। उसके बाद जो हमारा हार्ट होता है वहाँ पे एल टाइप कैल्शियम चैनल्स होते हैं, तो ये इनहिबिट करता है उन कैल्शियम के इन्फ्लक्सों के, अब कैल्शियम और अंदर ना आए, मतलब रोकता है, जिसकी वजह से रिलैक्सेशन होता है वैस्कुलर स्मूथ मसल्स में और रिड्यूस होता है ब्लड फ्लो में। तो अब आपको समझ आ गया होगा हाई बीपी क्या, हाई बीपी में क्या होता है, ब्लड का प्रेशर जो है एकदम हाई होता है। तो यही जो है रिड्यूस करना होता है ब्लड प्रेशर को और एक नॉर्मल स्टेट पे लेके आ जाता है और इम्प्रूवमेंट होता है ऑक्सीजन सप्लाई हार्ट के लिए। नेक्स्ट बात करें यहाँ पे जोशिन। तो मिनी प्रेस एक्सेल के अंदर प्राजोसिन आप देख रहे हो, इसी तरीके से अदर ब्रांड में ट्राजोसिन, डॉक्साजोसिन देखने को मिल जाएगा। तो जितने भी ये होते हैं ये अल्फा वन एड्रेनर्जिक रिसेप्टर पे बाइंड करते हैं और इनिबिट करते हैं। जैसे कि अल्फा वन एड्रेनर्जिक रिसेप्टर हो गया, तो यहाँ पे क्या है कि जो न्यूरोट्रांसमीटर हो गया नॉरएपिनेफ्रिन, वो आकर के बाइंड होंगे और कॉन्स्ट्रिक्ट कर देंगे, पतला कर देंगे ना। जैसे कि यहाँ पे देखो, अब इसके अंदर जो ब्लड है, ये ब्लड वेसल है जिसमें ब्लड फ्लो होता है, अब इसमें ब्लड बहुत तेज़ी से फ्लो होगा ना, वहीं पे अगर डायलेट होता तो यहाँ पे आराम से ईजी फ्लो होता। तो जो ये कंस्ट्रक्शन है इसी को जो है अल्फा वन एड्रेनर्जिक रिसेप्टर एंटागोनिस्ट है ये जोशिन, ताकि अब जो है कॉन्स्ट्रिक्शन जो कर रहा था अब वो ना हो, रोक देता है कि अब न्यूरोट्रांसमीटर एपिनेफ्रिन जो है वो नॉर एपिनेफ्रिन जो है वो आकर के बाइंड ना हो और ये कंस्ट्रिक्ट ना हो, ये डायलेट ही रहे और ठीक से ब्लड फ्लो हो और हमारा जो बीपी है, हाइपरटेंशन के प्रॉब्लम है वो भी सॉल्व हो जाए। तो इस तरीके से ये काम करता है। नेक्स्ट बात करें ओलोन, जो कि एक प्रेडनिसोलोन और मिथाइल प्रेडनिसोलोन आपको देखने को मिल जाएगा और ये एक स्टेरॉइड क्लास की ड्रग होती है, मेनली आपके न्यूक्लियस वहाँ पे जाकर के ये एक्ट करती है। ये मेनली जो है ना एग्जेमा हो गया, सोरियासिस हो गया, इन सब में बेटर काम करती है। तो यहाँ पे आप देख ही सकते हो। और स्टेरॉइड्स का बस यही होता है कि ज़्यादा इसके साइड इफ़ेक्ट होते हैं तो बहुत ही कम इसका यूज़ किया जाता है, जितना कम हो सकता है। नेक्स्ट बात करें ओलॉल, ओलॉल, मीटोप्रोलॉल, मीटोप्रोलॉल, एंटी एटिनोलॉल, ये सभी के सभी अदर अदर आपको ब्रांड नेम के अंदर सॉल्ट देखने को मिल जाएंगे। ये सभी के सभी बीटा वन रिसेप्टर ब्लॉकर होते हैं। जैसा कि अभी मैंने आपको बताया अल्फा वन एड्रेनर्जिक ब्लॉकर, वैसे ही ये बीटा वन ब्लॉकर होता है जिसमें नॉर एपिनेफ्रिन जो है उसके न्यू-, जो न्यूरोट्रांसमीटर है वो बीटा वन पे आकर के बाइंड ना हो। अगर वो आके बाइंड होता है तो हार्ट रेट इंक्रीज होता है और कॉन्ट्रैक्टिलिटी वो भी इंक्रीज होता है। तो इसको अगर ब्लॉक कर दिया जाए बीटा वन रिसेप्टर को, तो जो है आराम से जो हमारा हार्ट है वो नॉर्मल कॉन्ट्रैक्शन मतलब जो हो रहा था वो अब ठीक हो जाएगा, जिससे हमारा जो, अ, ब्लड फ्लो है वो ठीक हो जाएगा, तो हाइपरटेंशन की प्रॉब्लम जो है वो भी ठीक हो जाएगा। नेक्स्ट बात करें एफिल। अब यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा, अ, सुहागरा हंड्रेड के अंदर सिल्डेनाफिल और टाजा, अ, टाडाजूफ सिक्सटी के अंदर टेडालाफिल। तो इसके अंदर क्या है, इसके अंदर है टेडालाफिल, सिल्डेनाफिल। ये काम कैसे करते हैं, तो ये जितने भी क्लास के ड्रग होती है ये सभी के सभी फॉस्फोडाइस्टरेज इनहिबिटर होती हैं। तो जो सिल्डेनाफिल हो गया या फिर यहाँ पे टेडालाफिल आप देख रहे हो, ये सबसे पहले इनहिबिट करते हैं P D E five enzyme को, जिसकी वजह से इंक्रीज होता है सी जी एम पी लेवल को और जो आपका स्मूथ मसल रिलैक्सेशन होता है, तो साथ ही ये वैसोडाइलेट करते हैं पेनाइल आर्टरीज को। अब जो पेनाइल आर्टरीज है वो अगर वैसोडाइलेट वहाँ पे हो रहा है तो जो ब्लड फ्लो है अब उसमें इम्प्रूवमेंट मिलता है, जिसकी वजह से इरेक्टाइल डिसफंक्शन में इस तरीके से ये काम करता है। नेक्स्ट बात करें प्राजोल, तो ये तो आपको भी पता होगा, ओमिप्राजोल, पेंटोप्राजोल, रेबिप्राजोल, लैंसोप्राजोल, बहुत सारे ये आते हैं अदर अदर ब्रांड्स में। ओमेज हो गया, ओमी हो गया, या फिर पेंटॉप, पेंडी, तो ये सब सब सभी के सभी, अ, पी पी आई होते हैं, प्रोटॉन पंप इनहिबिटर होते हैं, जो आपके स्टमक पे यहाँ पे, अ, जो आप देख रहे हो, अ, स्टमक, यहाँ पे जो है, अ, H plus K plus pump होता है उसको रोकते हैं, जिसके वजह से अब एसिडिटी की जो प्रॉब्लम होता है वो ठीक होता है, साथ ही अल्सर जो बनते हैं वो ना बने। तो इस तरीके से ये काम करता है गैस्ट्रिक ल्यूमन में।
और जो सेल होता है वो पेराइटल सेल कहते हैं स्टमक के वहाँ पे, जहाँ पे ये पंप होता है। न बात करें नेक्स्ट गैस्ट्रिक ल्यूमेन में सॉरी पंप होता है और पेराइटल सेल के अंदर ही ये सारा मैकेनिज्म होता है। नेक्स्ट बात करें यहाँ पे माइसिन। माइसिन जो आप देख रहे हो जैसे कि एजेथ्रोमाइसिन, क्लैरिथ्रोमाइसिन, एराइथ्रोमाइसिन, ये सभी के सभी एंटीबायोटिक्स और एंटीबायोटिक्स तो आपको भी पता है कि प्रोटीन सिंथेसिस को इनहिबिट करते हैं बैक्टीरिया के, जो बैक्टीरिया जो कि E N T infection, eye nose throat infection, sinus infection, S T D disease हो गया या फिर न्यूमोनिया, बैक्टीरिया ही करते हैं। तो बैक्टीरिया का प्रोटीन सिंथेसिस जो राइबोसोम्स के दो सब यूनिट्स होते हैं वहाँ पे आके बाइंड होता है, जैसे कि फिफ्टी एस राइबोसोम का सब यूनिट पर बाइंड होते हैं, जिसकी वजह से प्रोटीन सिंथेसिस नहीं होता है और जिसकी वजह से जो बैक्टीरिया का ग्रोथ है वो नहीं होता है। नेक्स्ट बात करें यहाँ पे फेनक, तो रिएक्टिन हो गया या फिर अदर आपको फेनक प्लस के अंदर डाइक्लोफेनक देखने को मिल जाएगा, एसिक्लोफेनक देखने को मिल जाएगा। ये सभी के सभी N S A I D class की ड्रग होती है। मेनली जब प्रोस्टाग्लैंडिन हमारे बॉडी के अंदर निकलते हैं, रिलीज होते हैं, तो वही जो है पेन, इन्फ्लामेशन, फीवर कॉज करते हैं। तो उसी को रोकने का काम इनका है कि जो ये N S A I D class की ड्रग्स होती है ये कॉक्स एंजाइम को इनिबिट करती है, जिसकी वजह से जो है डिक्रीज हो जाता है प्रोस्टाग्लैंडिन के सिंथेसिस, एक तरीके से रोक देते हैं, जिसकी वजह से अब इन्फ्लामेशन, पेन या फीवर जो होता है यानी दर्द, बुखार और सूजन, तो उसको ये ठीक करता है। नेक्स्ट बात करें डाजोल, तो यहाँ पे आपको एल्बेंडाजोल, मिबेंडाजोल, मेट्रोनिडाजोल देखने को मिल जाएगा, बेंडी, फ्लैजिल, अदर ब्रांड नेम से मेट्रोजिल हो गया। तो इन सब के अंदर जो है आपको ये सॉल्ट देखने को मिल जाएगी। ये एंटी हेलमिंथिक ड्रग होते हैं। तो सबसे पहले ये एब्जॉर्ब होते हैं जीआई ट्रैक के थ्रू ब्लड के अंदर, उसके बाद ये कन्वर्ट होते हैं अपने एक्टिव मेटाबोलाइट में, उसके बाद ये ट्यूबुलिन पॉलीमराइजेशन जो पैराइटिक सेल होता है उसको इनहिबिट करते हैं और डिसरप्ट करते हैं माइक्रोट्यूब्यूल स्ट्रक्चर को, जिसके वजह से इम्पेयर होता है ग्लूकोज का अपटेक को और एटीपी प्रोडक्शन होता है पैरासाइट के अंदर, जिसकी वजह से पैरासाइट की डेथ हो जाती है, जो आप यहाँ पे देख रहे हो। नेक्स्ट बात कर लेते हैं यहाँ पे फ्लॉक्सासिन एंटीबायोटिक है, और एंटीबायोटिक का काम तो मैंने ऑलरेडी आपको बता ही दिया कि किस तरीके से ये काम करते हैं। बैक्टीरिया के जो इन्फेक्शन है उसको ट्रीट करता है बैक्टीरिया के ग्रोथ को किल करके। एंटीबायोटिक मतलब सिंपल समझ लो आपके बैक्टीरिया को किल करना है, मारना है, उनके ग्रोथ को रोको और मारो, दो काम करते हैं बस। ये दोनों तरीके से बैक्टीरिया कम तादाद हो जाती है और धीरे धीरे वो मर जाते हैं बस। नेक्स्ट बात करें नाजोल, अब यहाँ पे देखने को मिलेगा फ्लू का और फंगिसाइड के अंदर कीटोकोनाजोल, फ्लूकोनाजोल, मिकोनाजोल, इट्राकोनाजोल, बहुत सारे आपको देखने को मिल जाएंगे।
तो ये सभी के सभी एंटी फंगल ड्रग्स होते हैं। काम कैसे करते हैं, ये इनहिबिट करता है फंगल जो फंगस होता है उसका जो साइटोक्रोम पी फोर्टी एंजाइम होता है, पी फोर फिफ्टी एंजाइम जो होता है उसको इनहिबिट करते हैं, तो जिसकी वजह से इंटरफेयर करेंगे अर्गेस्ट्रॉल सिंथेसिस को और डिस्टर्ब करते हैं फंगल सेल के मेम्ब्रेन के इंटीग्रिटी को, जिसकी वजह से जो फंगाई है वो अब किल हो जाता है, यानी एक तरीके से एंटी फंगल इफेक्ट प्रोड्यूस होता है। तो आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा। वीडियो अच्छा लगा हमारे इस वीडियो का लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो आती रहती है। अगर आपके पास कोई भी टॉपिक हो तो आप कमेंट करके बता सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।